आरती टिक्को जी, आपके हिसाब से इस ट्रिप का सबसे बड़ा टेक अवे क्या है? सुरेश गोयल जी उसके बाद आपके पास, सोनी जी आपके पास, मेरे पास कम वक्त है, संक्षेप में जवाब चाहूंगा।
दीपक जी, संक्षेप में तो ये है कि भारत का वर्चस्व दिख रहा है हमें, जिस तरह डेमोक्रेटिक पार्टी जो बाइडेन लीड कर रहे हैं यूएस में, उन्होंने जिस तरह से स्वागत किया है उस प्रधानमंत्री का जिस प्रधानमंत्री के खिलाफ उन्होंने नौ साल लगातार इतना प्रोपेगेंडा, इतना झूठ, इतने इतना ज्यादा क्रिटिसिज्म, आपको याद होगा जब बाइडेन पावर में नहीं थे उस वक्त भी वो कितना क्रिटिसिज्म उन्होंने मोदी सरकार के खिलाफ किया, लेकिन आज वही सरकार, आज वही डेमोक्रेट जो है वो Prime Minister Modi के लिए रेड कार्पेट welcome है। एक जो वाकई इंडिया की जो पोजीशन कुछ सालों में बदली है और प्राइम मिनिस्टर ने अपनी इकोनॉमिक पॉलिसी से, अपनी फॉरेन पॉलिसी की वजह से, जो अपनी कॉम्पिटेंस की वजह से वो जो जगह आज उन्होंने अर्न की है, जो उन्होंने जीती है, वही आज हमें दिख रहा है वॉशिंगटन डीसी में। ऐसा नहीं है कि बाइडेन कोई मेहरबानी कर रहे हैं Prime Minister Modi पे, ऐसा नहीं है कि इंडिया को कोई मेहरबानी हो रही है। इंडिया की जो स्थिति हुई है इकोनॉमिकली कि आज हम फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है और हम जल्दी ही तीसरी लार्जेस्ट इकोनॉमी बनेंगे कुछ सालों में, तो ये उसका मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ा इंडिकेशन है।
ठीक है। सुरेश गोयल जी, आपके हिसाब से सबसे बड़ा टेकअवे अभी तक की मीटिंग्स का?
और उसके मुताबिक अगर देखा जाए तो सबसे बड़ा एक टेक अवे एक सेंटेंस में वो ये है कि भारत और यूएसए ने कुछ साल पहले स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का एग्रीमेंट किया था, लेकिन उस पार्टनरशिप को असली रूप में ट्रांसलेट होते हुए एक सही मामले में पार्टनरशिप बनते हुए इस विजिट के दौरान देखा जा रहा है। और इस विजिट के दौरान इसलिए सब हो रहा है क्योंकि हमारे क्षेत्र में, एशिया में, इंडिया पैसिफिक में जो स्थिति बन रही है स्ट्रेटेजिकली, उसमें यूएसए समझता है कि उस स्थिति से निपटने के लिए भारत से पार्टनरशिप बहुत जरूरी है और उसमें इकोनॉमिक एरियाज है, आर्थिक एरियाज है, डिफेंस डील हो रही है, ये सब उनके हिस्से हैं। सबसे ऊपर मैं रखना चाहूंगा इस बात को कि अगर हमको टेक्नोलॉजी ट्रांसफर होती है, डिफेंस ये डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होती है चिप्स के लिए, सेमीकंडक्टर्स के लिए, तो हमारे लिए ये बड़ी उपलब्धि होगी। जी।
ठीक है, सोनी साहब आपके हिसाब से?
देखिए, मेरे विचार में ये बहुत ही पाथ ब्रेकिंग विजिट है। नॉर्मली क्या होता है कि प्राइम मिनिस्टर्स आते हैं, प्रेसिडेंट जाते हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंस हिंदुस्तान को मिल रही है, हिंदुस्तान के बारे में हमारा जो रोल बढ़ रहा है, वो जियोपॉलिटिकल सिचुएशन ऐसी है, चाइना का रोल उभर रहा है, चाइना ने सब चीज गड़बड़ करने की कोशिश की है, अब इसमें सिर्फ उनका जो अगर उनको रोक सकता है तो हिंदुस्तान ही एक जैसा देश है, उसमें कैपेबिलिटी है और यूएस ने ये देखा है कि उसमें गट्स भी हैं, उसके अंदर कैपेबिलिटी है और सिर्फ डिफेंस कैपेबिलिटी ही नहीं है, क्योंकि हमारी जो कैपेबिलिटी है हर एकेडमिक फील्ड में देखिए, साइंटिफिक फील्ड में देखिए, टेक्नोलॉजिकल फील्ड में देखिए। इसीलिए उन्होंने देखा कि सप्लाई चेन में जो डिसरप्शन हुआ था कुछ साल पहले जबकि पेंडेमिक हुआ और चाइना से ज्यादातर सप्लाई आती थी, उसके लिए ऑल्टरनेटिव हमको देखना है और ऑल्टरनेटिव के लिए उससे अच्छी जगह कोई भी नहीं है हिंदुस्तान से। इसमें सारे हमारे साइंटिफिक इंस्टीट्यूशंस हैं, हमारे पास साइंटिफिक टैलेंट है और फैसिलिटीज भी हैं, रिसर्च फैसिलिटीज भी हैं। अगर उनको थोड़ा सा बढ़ावा मिल जाए, क्योंकि अभी तक हम अपने आप ही कर रहे थे, लेकिन अब अमेरिका ने देखा है कि अब हिंदुस्तान को वो ट्रस्ट कर सकते हैं, ट्रांसफर टेक्नोलॉजी कर सकते हैं, क्योंकि हिंदुस्तान की जो पॉलिसी है वो ये नहीं है कि सिर्फ एक्सपोर्ट करें, बट अपने आप ही इंडिजिनाइज करके फिर उसको शेयर करें और उसको किसी डिस्ट्रक्टिव पर्पज के लिए नहीं लें। तो इसलिए हिंदुस्तान का जो ओहदा बड़ा है मेरे विचार में, कॉन्फिडेंस हिंदुस्तान में बड़ा है, ये बहुत ही अच्छी चीज है, बहुत बहुत ही लाभदायक चीज है हमारे लिए भी, क्योंकि हमारी कैपेबिलिटीज बढ़ेंगी, मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज भी बढ़ेंगी।
ठीक है गोयल साहब, अब मैं आपसे एक बात जानना चाहूंगा, क्या भारत चाइना को रिप्लेस कर सकता है जहां ग्लोबल सप्लाई चेन का सवाल है? क्या हमें वो कैपेबिलिटीज हैं?
जी। जी, कैपेबिलिटीज है, लेकिन अभी तक वो कैपेबिलिटीज यूज नहीं हुई है। अगर हमें चाइना को ग्लोबल सप्लाई में रिप्लेस करना है, और बहुत जरूरी है ये, क्योंकि अगर हमें चाइना के बराबर बनना है तो ये करना ही होगा, उसमें वक्त लगेगा। हमें पेशेंस चाहिए, टेक्नोलॉजी चाहिए, और सबसे बड़ी चीज ये है कि हमारे को साथ चाहिए टेक्नोलॉजी वाले पावर नेशंस का, ग्लोबल सप्लाई चेन का हिस्सा बनने के लिए। जी।
आपने ये कहा, मुझे आपकी बात बहुत अच्छी लगी कि हमको टेक्नोलॉजी चाहिए। क्या उस दिशा में हम कदम बढ़ा रहे हैं कि हम चाइना को ग्लोबल सप्लाई चेन में रिप्लेस कर सके गोयल साहब? और यही सवाल मेरा आरती टिक्कू जी से होगा गोयल साहब के बाद।
आ, जी, जैसा कि मैंने पहले कहा, हम सब कर सकते हैं, समय लगेगा, लेकिन हमें इसके लिए आगे बढ़ने की जरूरत है। और टेक्नोलॉजी में खाली टेक्नोलॉजी एक्वायर नहीं करनी है, चाहे यूएसए से हो या रशिया से हो, कहीं से भी हो, हमें टेक्नोलॉजी डेवलप करने की जरूरत है। और भारत के लोगों ने साबित कर रखा है, भारत के लोग बाहर जाके काम करते हैं तो टेक्नोलॉजी डेवलप कर सकते हैं। तो हमें सामर्थ्य है कि हम डेवलप कर सकते हैं, हमें उस दिशा में कदम उठाना जरूरी है। जी।
ठीक है आरती जी, आपको क्या लगता है, क्या भारत के पास वो कैपेबिलिटी है कि चाइना को वर्ल्ड मार्केट में सप्लाई चेन के मामले में खासतौर पे जो जिसके ऊपर पूरी दुनिया डिपेंडेंट है चाइना की सप्लाई चेन पर, हम उसको रिप्लेस कर पाए?
देखिए दीपक जी, जो सबसे बड़ा इसमें डिसाइडिंग फैक्टर है वो है डेमोग्राफिक्स। चाइना के अगेंस्ट हम लोगों के पास एक यूथ डेमोग्राफिक्स जो है, यंग डेमोग्राफिक जो है, वो बहुत ही मायने रखता है। चाइना में एजिंग पॉपुलेशन है, यूरोप में एजिंग पॉपुलेशन है, जापान में एजिंग पॉपुलेशन है। तो अल्टीमेटली जो ह्यूमन रिसोर्स है, जो टेक्नोलॉजी को भी चलाती है, सब कुछ एआई नहीं करेगा, बहुत सारे काम जो है मैन्युफैक्चरिंग के लिए उसमें आपको ह्यूमन रिसोर्स चाहिए, तो वो इंडिया के पास बिल्कुल है। इंडिया ने पिछले 33 साल में ये साबित करके दिखाया कि अगर उनके पास इन्वेस्टमेंट्स हो और अगर आ, उनके पास रास्ते हो, क्योंकि जब इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन हुई तो काफी रास्ते खुल गए। जब रास्ते होंगे तो हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर भी आएगा, हमारी कैपेसिटी है, हमारे पास कॉम्पिटेंस है, हम लोग मेहनती लोग हैं, मुझे लगता है ये बिल्कुल संभव है।
ठीक है, ठीक है, इसी के लिए शेर के साथ खत्म करूंगा। भारत के लिए यही कहूंगा कि एक ना एक शम्मा अंधेरे में जलाए रखिए, सुबह होने को है, माहौल बनाए रखिए।
Zee News.